एवरीवन, यहाँ पे बात कर लेते हैं IFCI लिमिटेड की। क्विकली एनालिसिस देख लेते हैं। चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो वेल एनालिसिस से पहले यहाँ पे कुछ चीज़ें बता देता हूँ IFCI के बारे में जो नहीं जानते हैं, बाकी फिर चार्ट डिस्कस करेंगे और नतीजे भी रहे स्टॉक के, वो फिर आप उन पर अभी आते हैं। यहाँ पे आप देखें तो IFCI previously known as Industrial Finance Corporation of India is an Indian government owned non banking financial service financial company established to cater the long term finance need of the industrial sector. ये तो क्लियर हो गया कि आपको इंडस्ट्रियल सेक्टर के फाइनेंस के लिए ज़रूरत होती है, तो इसकी स्थापना की गई थी। IFCI Limited is NBFC established in 1948, providing financial support for various kind of projects such as airport, road, telecom, power, real estate, manufacturing, service sector such as such other allied industries. तो यहाँ पे अब ये तो क्लियर हो गया। अब बात आती है इसको नतीजे भी देख लेते हैं। अब नतीजों पे इसलिए जोर डाल रहा हूँ क्योंकि यहाँ पे आप देखें इसके पहले इसके नतीजे बिगड़े रहे, नेगेटिव में जाते थे, minus two forty one, minus two one nine, minus six eighty five, minus eight forty nine. This is the reason कि यहाँ पे नतीजे थोड़े इस बार अच्छे रहे हैं, इसीलिए यहाँ पे स्टॉक में उछाल देखने को मिल रहा है। अब सेल्स आप देखें तो six zero five C R की रही है। मार्च क्वार्टर में लास्ट ईयर के कंपेयर करें तो four one four C R थी, तो वहाँ से काफ़ी इजाफा हुआ है। एक्सपेंसेस टू टू सिक्सटी नाइन हुए, एक्सपेंसेस में कटौती हुई है क्योंकि मार्च में आप देखें तो लास्ट ईयर के एक्सपेंसेस काफ़ी थे फोर वन एट, इवन जितनी सेल्स थी उससे ज़्यादा एक्सपेंसेस हो गए थे। ऑपरेटिंग प्रॉफिट इस बार triple sorry double three seven C R करा, लास्ट टाइम ये नेगेटिव था minus four C R. Other income इस बार one zero seven C R की गई है, लास्ट टाइम ये ट्वेल्व सी आर था। इंटरेस्ट इस बार one thirty six C R है, लास्ट टाइम ये one sixty two C R था। डेप्रीसिएशन ट्वेंटी वन सी आर हुआ इस बार, लास्ट टाइम ये एटीन सी आर था। प्रॉफिट बिफोर टैक्स इस बार टू एटी सेवन सी आर निकल के आया, लास्ट टाइम ये नेगेटिव था minus one seventy two C R. Net profit इस बार वन फिफ्टी सेवन सी आर और लास्ट टाइम ये minus two forty one C R. तो यहाँ पे आप देखें एक अच्छी रिकवरी देखने को मिली है। दिस इज द रीजन कि स्टॉक में तेजी देखने को मिल रही है। यहाँ पे भी आप देखें IFCI share price today, PSU stock under rupees fifty hits upper circuit, here's why. अब यहाँ पे अपर सर्किट भी इसी लेगा क्योंकि नतीजे अच्छे रहे हैं और यहाँ पे दस परसेंट चला स्टॉक और the state and NBFC reported returning to profitability. तो जैसा मैंने कहा कि नतीजे पहले बिगड़े रहे हैं, इस बार अब नतीजे सुधरते जा रहे हैं, प्रॉफिट में आई है कंपनी, इसीलिए ये तेजी देखने को मिली। और अभी स्टॉक में ये बस शुरुआत है, आने वाले दिनों में अच्छा मूव देखने को मिलेगा। अब यहाँ पे आप चार्ट डिस्कस कर लेते हैं क्योंकि आप देखें ऑलरेडी स्टॉक में जो करेक्शन होना था, जो फॉल आना था वो आ चुका है। और करेक्शन की बात करें तो फिफ्टी परसेंट का करेक्शन है ऑलमोस्ट, तो एक अच्छा करेक्शन हो गया तो स्टॉक में मूव बहुत अच्छा आएगा ऊपर की दिशा के लिए, नतीजे अच्छे आए हैं इसीलिए। अब यहाँ पे आप देखें तो स्टॉक में ऑलमोस्ट ये ब्रेकआउट हुआ है इन लेवल्स का। अब यहाँ पे ब्रेकआउट की बात मैं इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि आप देखें कि ये जो फॉर्मेशन रही थी हर बार, ये जो यहाँ पे मैंने ये ट्रायंगल बनाया, सॉरी रेक्टेंगल बनाया है यहाँ पे, यहाँ रिवर्सल आया इन लेवल्स का और यहाँ पे भी रिवर्सल बना था और सेम रिवर्सल यहाँ भी बना था। तो ये इंपॉर्टेंट एक हर्डल था जो कि 49-50 के आसपास था साइकोलॉजिकल लेवल के करीब और निकल नहीं पा रहा था। जैसे ये सस्टेन हुआ तो स्टॉक में एक सडन अप मूव देखने को मिल रहा है अपन को, इसीलिए यहाँ पे फिफ्टी रुपीज सस्टेन अगर आज कर गया आएगा, कल के दिन क्या होगा वो देखते हैं। कल के दिन स्टॉक अगर ऊपर की दिशा पकड़ेगा तो यहाँ पे पहला टारगेट होगा 52 का। Further in the line the next target will be somewhere at around 55 और उसके बाद जैसे जैसे अपर सर्किट्स लगेंगे तो ये अपने कुछ 59 जाएगा। जिन जिस तरह से लोअर सर्किट करके नीचे आया था स्टॉक, नतीजे बिगड़े थे, तो वैसे ही करके अब स्टॉक ऊपर जाने वाला है। वेल, स्टॉक में जो फाइनल टारगेट है अपन भी 72 मान के चल लेते हैं, कोई बड़ा टारगेट नहीं है क्योंकि स्टॉक 50 रुपीज़ पे तो है ही, 72 तक पहुंचने में और 43%। वेल डेफिनेटली इतना अक्वायरेबल रहेगा क्योंकि स्टॉक में वॉल्यूम बहुत अच्छा आ रहा है और नतीजे जिस हिसाब से आए तो स्टॉक की ये ऊपर की दिशा डेफिनेटली निर्धारित होने वाली है। तो ये कुछ अपने लेवल्स रहेंगे ऊपर के लिए अपने एज अ रेजिस्टेंस। सपोर्ट की बात आती है तो वेल आप फॉल के दिन तो चलेगा स्टॉक के, फिर भी एक कुछ सपोर्ट रहे हैं कि माइनर पुल बैक आता है तो क्या माइनर पुल बैक में स्टॉक पहला सपोर्ट तो यहाँ 49 बना सकता है, next in the line will be somewhere at around 48। तो ये एक एक पॉइंट के सपोर्ट मान लीजिए, इसके नीचे तो नहीं जाना चाहिए स्टॉक। और यहाँ पे एक अच्छी स्ट्रॉन्ग आपको रिकवरी देखने को मिलने वाली है IFCI लिमिटेड में। तो होपफुली यहाँ मैंने सारी चीज़ें क्लियर कर दी, IFCI क्या कंपनी है, किस चीज़ में डील करती है, नतीजे कैसे रहे हैं और मूव कैसा आने वाला है। तो ये अपने सारे एज अ सपोर्ट कहेंगे ऊपर के रेजिस्टेंस। तो होपफुली अब सारी चीज़ें क्लियर हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। This is me Shubham Yadav signing off.